बयालीस वर्षीय एंटरप्रेन्योर का है। लिखते हैं कि मेरी माँ की मृत्यु हुए पिछले दो साल हो गए हैं। उनके मृत्यु के पश्चात मुझे बार बार ग्यारह ग्यारह हर जगह दिखाई देता है। गूगल सर्च किया तो कई लेख मिले जो कहते हैं कि ये स्पिरिट्स की ओर का साइन है। समय के साथ ये ग्यारह ग्यारह दिखना की फ्रिक्वेंसी थोड़ी कम हो गई है। मैं समझ नहीं पा रहा क्या इसका कोई कुछ मतलब है या सिर्फ मेरे मन का खेल।
ग्यारह किस भाषा में लिखा दिखाई देता है? कौन है? ग्यारह कैसा आता है लिखा हुआ? रोमन में? रोमन में। पढ़े लिखे ना होते तो कैसे पता चलता ग्यारह है? भारतीय अंक पद्धति पर चल रहे होते तो उसमें तो ये एक नहीं होता है, उसमें तो एक ऐसा होता है। होता है ना? तब कैसे पता चलता है कि ये ग्यारह है? कैसे पता कि ग्यारह ही दिखाई देता है? आपको तो ये और ये दिखाई देता है, दो खंभे। तो ग्यारह कहाँ है? हम्म? ग्यारह कहाँ है? और अगर ऐसे और ऐसे दिखाई देता है तो मैं इसको टू क्यों ना मानूं? ये टू क्यों नहीं हो सकता? हम्म? तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैं बाइनरी में जाता हूँ। अभी तो आप डेसिमल नंबर बेस पर चल रहे हैं तो आपको लग रहा है कि एक और एक का मतलब होता है ग्यारह। और अगर मैं बाइनरी सिस्टम में देखूँ तो एक और एक का क्या मतलब होता है? तीन। तो आपको तो तीन दिखाई देता है। या दिखाने वाले ने बताया है कि हमें हेक्साडेसिमल या बाइनरी इत्यादि से कोई समस्या है। कैसे पता वो ग्यारह है? एक खंभा दूसरा खंभा ग्यारह ही है क्या निश्चित रूप से? ये तो अगर भूत प्रेत का भी चक्कर है तो वो ज़रा कम पढ़े लिखे भूत प्रेत हैं। बाइनरी में एक का मतलब एक, दस का मतलब दो, ग्यारह का मतलब तीन, और फिर सीधे सौ का मतलब चार होता है और एक सौ एक का मतलब पाँच। उसमें शून्य और एक में ही सब बताना पड़ता है। और आपने जिस इंटरनेट पर अपनी रिसर्च करी है, वो भी बाइनरी पर ही चलता है। तो अगर इंटरनेट से आप इसका अर्थ पूछ रहे हैं, तब तो निश्चित रूप से इसका मतलब दो, तीन है। आपको तीन दिखाई पड़ता है। अब दोबारा सर्च करिए कि अगर तीन दिखाई पड़ता हो तो इसका क्या मतलब है। ये सब क्या बातें हैं? सत्य संख्याओं पर नहीं चलता बाबा। एक, दो, चार, छः, इनका संख्याओं से क्या लेना देना? इन संख्याओं का सत्य से क्या लेना देना? न्यूमरोलॉजी और ये और वो और पचास चीज़ें, सब संख्याएँ प्रकृति में पाई जाती हैं, सब एक हैं, क्या फ़र्क पड़ता है? क्या आप कभी लगन निकालते हैं, कभी मुहूर्त निकालते हैं, तेरह तारीख, अट्ठारह तारीख, क्या तेरह तारीख को सत्य कुछ दूसरा हो जाता है क्या? और अगर पूरी दुनिया परमेश्वर की है तो अट्ठारह तारीख को शैतान की हो जाती है। एक सज्जन आए, बोले वो तीन बज के तीस मिनट पर कुछ खास होता है, हम उस समय उठते हैं। मैंने कहा ठीक, किस टाइम जोन में? कहे कि तीन बज के तीस मिनट जो हिंदुस्तान के लिए है वो पाकिस्तान के लिए नहीं है, ईरान के लिए नहीं है, अमेरिका के लिए नहीं है, तो तीन तीस का मतलब क्या है? दूसरी बात, आप जिसको तीन तीस बोलते हो, अगर थोड़ा पढ़े लिखे होगे तो आपको पता होगा कि वो इलाहाबाद का टाइम है बस। वापस जाइएगा दसवीं की ज्योग्राफी पर, अक्सर जो आध्यात्मिक लोग होते हैं, उनके गुरु होते हैं, वो ज़रा कम, गुरुजन ज़रा कम खास तौर पर पढ़े लिखे होते हैं। भारत में कितने टाइम जोन है? एक ही चलता है। वो जो एक टाइम है, जब आप कहते हो कि बारह बजा है, तो वास्तव में बारह सिर्फ इलाहाबाद में बजा है और देश भर में कहीं नहीं बजा है। एक अप्रॉक्सीमेशन कर दिया जाता है कि चलो इलाहाबाद में बजा है तो पूरे देश का मान लेंगे। इलाहाबाद की वजह से पूरे देश का क्यों मान लेते हैं? क्योंकि इलाहाबाद देश में करीब करीब बीचों बीच है।
और बारह बजने का मतलब होता है वो समय जब सूरज ठीक आपके सर के ऊपर हो। तो जब आप बोलते भी हो ना अभी बारह बजा है तो बारह दिल्ली में नहीं बजा, इलाहाबाद में बजा है। दिल्ली अभी बारह बजने से थोड़ा सा पीछे है। अभी साढ़े तीन बजे वाला चक्कर ज़रा अमेरिका में लगा के देखो या रूस में लगा के देखो, वहाँ कितने टाइम जोन है? बहुत सारे हैं, एक जगह पाँच है, एक जगह ग्यारह है। ओके, मुझे साढ़े तीन बजे उठना है तो भैया अपने जो टाइम जोन का साढ़े तीन बजे, और मैं टाइम जोन ही दूसरी तरह से निर्धारित कर दूँ तो डे लाइट सेविंग जानते हो क्या होता है? जो लोग अमेरिका यूरोप गए हैं जानते होंगे डे लाइट सेविंग का क्या कॉन्सेप्ट है। एक दिन आता है जब सर्दियां शुरू हो रही होती हैं तो वो घड़ी की सुइयां, हाँ, तो ये लो साढ़े तीन का साढ़े चार बजा दिया। किसने बजा दिया? आदमी ने बजा दिया। उसमें दैवीयता क्या है? उसमें सत्य क्या है? उसमें परमात्मा का लिखा हुआ क्या है? तुम जब चाहते हो उसको मान लेते हो कि साढ़े तीन बजा है, और एक दिन ठंडू लगने लगती है, तुम बोलते हो आज से ये जो साढ़े तीन है हम इसको ढाई मानेंगे या साढ़े चार मानेंगे। अब साढ़े तीन से अगर तुम्हारा बड़ा ऑब्सेशन है तो ये तुम्हारा फिर अपनी टाइम जोन से ऑब्सेशन है जो कि मानव द्वारा परिभाषित है, किसी देवता द्वारा नहीं। ग्यारह की संख्या नहीं दिखाई दे रही है आपको, अपने ही मन द्वारा रची हुई परिभाषाएं दिखाई दे रही हैं। और ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि, माफ कीजिएगा कहना ज़रूरी है, जीवन में उलझने को कुछ चाहिए, जीवन में कुछ नहीं है सुंदर और सार्थक जो जीवन को भर सके, तो फिर किसी और मुद्दे को यूं ही व्यर्थ ही महत्वपूर्ण बना लेना बड़ा आवश्यक हो जाता है। आप में से कुछ लोग तो यहाँ होंगे ऐसे बैठे हुए ना जिनकी तबीयत इस वक्त भी थोड़ी सी नासाज होगी, किसी के घुटने में दर्द होगा, किसी को ठंड लगी होगी, किसी का सर थोड़ा सा दर्द हो रहा होगा, कुछ लोग तो होंगे ऐसे, हैं कि नहीं हैं? किसी को प्यास लग रही होगी, किसी को भूख लग रही होगी, कुछ तो होगा, किसी की आंखें जल रही होंगी, ऐसा होता है ना। अभी वो जो कुछ भी आपको हो रहा है वो आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है? बहुत महत्वपूर्ण होता तो आप इस भवन में ही नहीं होते, बहुत महत्वपूर्ण होता तो आप यहाँ अंदर नहीं आते या अंदर आके बाहर निकल गए होते, है ना? लेकिन यही आप जब यहाँ से उठ के बाहर चले जाएंगे तो आपको अपनी सब बीमारियां पुनः याद आ जाएंगी। कोई खांसने लगेगा, कोई छींकने लगेगा, कोई पानी पानी चिल्लाएगा, कोई कहेगा पाँव सो गया, कोई कहेगा भेजा सो गया, सब काम शुरू हो जाएंगे।
ये सब चीज़ें चलती रहती हैं। ये जीवन की मशीन की अनिवार्य नॉइस है। क्या है ये? जीवन की मशीन की अनिवार्य नॉइस है। कोई मशीन ऐसी है जो चले और ज़रा सी नॉइस ना करे, शोर ना करे? है कोई? बोलो। नहीं है ना? अब तुम गाड़ी चला के जा रहे हो और मान लो तुम्हारी गाड़ी एंबुलेंस है और उस एंबुलेंस में तुम्हारा ही बीमार शरीर रखा हुआ है। तुम जीवन की गाड़ी चला रहे हो जिसको एंबुलेंस मानो और उसमें तुम्हारा ही बीमार शरीर रखा हुआ है और तुम एंबुलेंस रोक दो, बोलो इसका इंजन घर्र घर्र करता है। और जब तक ये इसकी घर्र घर्र में पूरी तरह से मिटा नहीं दूंगा, एंबुलेंस आगे नहीं बढ़ेगी, बताए देता हूं। तो बेटा एंबुलेंस तो ठीक होने से रही, तुम भी जान से हाथ धोगे। ये सब चलता रहता है। एंबुलेंस घर घर कर रही हो तो करे, तुम्हें जीवन की गाड़ी इधर को बढ़ानी है, बढ़ाओ। इन सब चीज़ों पर रुका नहीं करते कि आज घुटने में दर्द है, आज सपने में ग्यारह आ गया था, आज खाना बनाते वक्त या हाथ में ज़रा सा गर्म कढ़ाई छू गई। ये चलता रहता है भाई। छोटी मोटी खरोंचे हैं जो जीवन देता रहता है। इनको इतना हक नहीं देते कि ये तुम्हारी यात्रा को ही रोक दें। इनको इतना हक नहीं देते कि ये तुम्हारे सर पर सवार होकर नाचना शुरू कर दें। खिलाड़ियों को देखा है, उन्हें कई बार खेल के बाद पता चलता है घुटना छिल गया, अब वापस आएंगे तो दिखाएंगे अरे खून निकल रहा है, चलो कोई बात नहीं। खेलते वक्त कौन ध्यान दे कि घुटना छिल गया है। आप में से जिन लोगों ने भी कोई भी खेल कभी भी जान लगाकर खेला है, उन्हें अच्छे से पता होगा कि आप खेल कर आते हो, जब लौटते हो शाम को पाँच बजे के बाद, तो फिर कैसे कैसे एहसास होते हैं शरीर में, कैसे कैसे होते हैं, हम्म, हर तरीके के होते हैं। बिल्कुल बिस्तर पर पड़ जाता है आदमी दो घंटे के लिए। वो एहसास अचानक नहीं शुरू हो गए, वो खेलते वक्त भी थे। प्रतीत कम हो रहे थे क्योंकि उस वक्त आपका ध्यान था जीतने पर। जीतने के लिए खेलो ना बाबा, ये थोड़े ही करोगे कि मैं शॉट कैसे मारूं, मेरे रैकेट पे खरोच लगी है। अरे दुनिया का कौन सा रैकेट है जिस पर खरोच नहीं लगी? वो वही रैकेट होगा जिससे कभी खेला ही नहीं गया। खिलाड़ियों के रैकेट देखो कैसे होते हैं, बल्लेबाजों के बल्ले देखो कैसे होते हैं, और जो नौसिखिए अनाड़ी होते हैं उनके बल्ले देखो कैसे होते हैं, बिल्कुल चमचमाते चिकने। जो बढ़िया बल्लेबाज है कभी उसका बल्ला देखा है कैसा होता है? बिल्कुल साफ सुथरा सुंदर होता है, कैसा होता है? क्रिकेट वाले कौन है यहाँ पे जिन्हें ज़रा पता हो कैसा होता है एक अच्छे बैट्समैन का बल्ला?
और लाल नहीं होता तो वो लाल करता है, ये इंतजार भी नहीं करता वो कि मैदान पे लाल करूंगा, और नॉकिंग कर करके लाल कर डालता है। अपना भी जीवन जरा लाल पीला होना चाहिए। और वो जो निशान हैं लाल पीले काले नीले, वो ज़रूरी नहीं है कि शरीर पर ही दिखाई दें, वो मन पर भी दिखाई देते हैं। मन पर घाव होते हैं, मन पर खरोचें होती हैं। आप इसलिए थोड़ी पैदा हुए हो कि जीवन आपको रुई के फाहे में रखेगा, प्रकृति सदा आपको किसी घोंसले में रखेगी, ऐसे नहीं होता। जो पैदा हुआ है वो चोट खाएगा ही, चेतना पर निशान पड़ेंगे ही, उन निशानों को पड़े रहने देते हैं, आगे बढ़ते हैं। जो पैदा हुआ है ऐसा हो नहीं सकता कि उसको कभी ना कभी बुरे सपने ना आए। बुरा सपना और क्या है, जीवन जो आपको चोटें देता है वो सपनों में जाहिर होती हैं विविध रूपों में। उन पर कोई कितना गौर करे, कितना ध्यान दे। कुरुक्षेत्र में पांचवें दिन सुबह सुबह अर्जुन ने कृष्ण से कहा, बाबा आज नहीं होगी लड़ाई। काहे? कि रात सपने में दो चीटे आए थे। अरे तुम सोचो अर्जुन की, वो रोज अपने ही संबंधियों का वध कर रहा है, रोज मार रहा है, रोज तीर खा भी रहा है, उसको कैसे कैसे तो नहीं सपने आते होंगे। उन सपनों की खातिर क्या उसने लड़ना छोड़ दिया? बोलो बोलो। तुम अस्पताल में पड़े हो, तुम्हारी सर्जरी है, सर्जन ने आके कहा कोई सर्जरी नहीं होगी, आज ग्यारह तारीख है, हो गया बेटा। मैं नहीं कह रहा कि आप जो मुझसे कह रहे हो मिथ्या है, मैं बस ये कह रहा हूं कि आप जो कुछ भी कह रहे हैं वो महत्वपूर्ण नहीं है, मिथ्या नहीं है। निश्चित रूप से आपको वो अंक दिखाई देता है, वो छवियां दिखाई देती हैं। मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं उन्हें महत्व न दें। घाव हमें लगे हैं, मैं नहीं कह रहा कि हमें घाव नहीं लगे हैं। जो पैदा हुआ है वो जीवन से चोट खाएगा। हमारे बस में इतना ही है कि हम उन चोटों को महत्व न दें, आगे बढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। और चोटों की फितरत कुछ ऐसी होती है कि उनको जितनी कीमत दो वो उतना सर पे चढ़ती हैं। तुम बोलना शुरू कर दो कि हाय हाय घुटना आज बहुत पिरा रहा है, फिर तो घुटना नीचे नहीं एकदम ऊपर के माले पे चढ़ जाएगा, घुटना यहां बैठा हुआ है।
इसी को तो ऑटो हिप्नोसिस बोलते हैं, सेल्फ हिप्नोसिस। और क्या है ये? हम खुद को ही मूर्ख बना लेते हैं। और मैं फिर कह रहा हूं, ऐसा नहीं कि हम झूठ बोल रहे हैं, घुटने में दर्द निश्चित रूप से है, है तो है, पड़ा रहे, घुटना ही तो है, एक दिन वैसे ही जल मरेगा ससुरा। कौन सा हीरे मोती सोने चांदी का है भाई, घुटना क्या है? घुटना। एक दिन वैसे ही आग लगनी है उसमें, कौन उसको इतनी तवज्जो दे। पर नहीं, मेरा घुटना है ना, मैं रानी रूपमती हूं, मेरे घुटने की बात ही दूसरी है। इस घुटने पर डेढ़ सौ फिदा हैं, मेरे घुटने में दर्द होगा तो मैं तो कुछ नहीं करूंगी। ठीक, तो घुटना दिखा देना भैंसे वाले को, फिर देखना वो क्या दिखाता है। अध्यात्म आपकी तकलीफें दूर नहीं कर सकता, अध्यात्म आपको आपकी तकलीफों से दूर कर सकता है। अंतर समझिए साफ साफ। यहां कितने लोग हैं जिन्हें तकलीफें हैं, हाथ खड़ा करें। कोई ना कोई तकलीफ जीवन में, अरे छोटी बड़ी कैसी भी, कर दो यार हाथ खड़ा। ऐसा तो नहीं है कि पैदा हुए हो तो बिना तकलीफ के हो। तो साफ समझ लीजिए, ये तकलीफें कभी दूर नहीं होने वाली। एक दूर होगी तो दूसरी आ जाएगी, बड़ी दूर होगी तो छोटी आ जाएगी, छोटी दूर होगी तो बड़ी आ जाएगी, दाईं दूर होगी तो बाईं आ जाएगी। आपकी तकलीफें नहीं दूर होने वाली, जब तक सांस चल रही है तब तक तकलीफें रहेंगी। ये दिवा स्वप्न बिल्कुल भुला दें कि जीवन निष्कंटक सुख जैसा हो सकता है। जीवन में कांटे तो रहने हैं, आपकी तकलीफें दूर नहीं हो सकती, आप तकलीफों से दूर हो सकते हैं। तकलीफों को पड़ा रहने दो, तुम अपना काम करो जिसको धर्म कहते हैं।
अब बात समझ में आई कि धर्म दुख कैसे दूर करता है? धर्म दुख दूर करता है दुख को छेड़कर नहीं, आपको दुख से दूर करके। दुख पड़ा रहे, मैं दुख से दूर हूँ। मेरा ध्यान, मेरी एकाग्रता, मेरा लक्ष्य कहीं और है। दुख है जीवन में, निस्संदेह है। मैं अभी दुख की बात ही नहीं करना चाहता। अभी मुद्दा दूसरा है भाई, इसका नाम धर्म है। इस तरह धर्म जीवन से दुख मिटाता है। कुछ आ रही बात समझ में? हम्म?